इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cifex-O Tablet एक संयोजन दवा है जिसका उपयोग विभिन्न प्रकार के जीवाणु संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यह सूक्ष्मजीवों के खिलाफ उनकी वृद्धि को रोकने और संक्रमण के आगे प्रसार को रोकने के लिए लड़ता है। Cifex-O Tablet एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है। इसे नुस्खे के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए। अनुशंसित खुराक से अधिक का सेवन न करें, क्योंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पड़ सकते हैं। यदि आपको एक खुराक याद आती है तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें। बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। उपचार के अचानक बंद होने से दवा की शक्ति प्रभावित हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव मतली, उल्टी, दस्त, अपच आदि हैं। यदि कोई भी दुष्प्रभाव बढ़ जाता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। यदि आप किसी भी एलर्जी प्रतिक्रिया यानी कि चकत्ते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ आदि का अनुभव करते हैं तो आपको तत्काल चिकित्सा सहायता लेनी चाहिए। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप किसी भी स्वास्थ्य स्थिति के लिए कोई दवा ले रहे हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक उनींदापन हो सकता है। यह आमतौर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है, लेकिन अगर आपको नींद या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। तेजी से ठीक होने के लिए आपको पर्याप्त आराम करना चाहिए, स्वस्थ आहार भी लेना चाहिए और खूब पानी पीना चाहिए। आपका डॉक्टर आपके शरीर पर दवा के प्रभावों को जानने के लिए कुछ प्रयोगशाला और नैदानिक के लिए कह सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।